दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, नीतीश कैबिनेट का बड़ा फैसला, कोरोना मृतकों के परिजनों को साढ़े चार लाख रुपए देगी बिहार सरकार। जी हाँ, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में बुधवार को कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में छह एजेंडों पर मुहर लगी है। इनमें सरकार ने सबसे बड़ा फैसला कोरोना वायरस से जान गंवाने वाले लोगों के आश्रितों के हक में किया कोविड 19 मृतकों के निकटतम आश्रितों को सरकार की तरफ़ से चार लाख पचास हज़ार रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी।
किया है।
इसके अलावा बिहार पेशा कर नियमावली में संशोधन को मंजूरी मिल गई। बता दें कि नीतीश कैबिनेट की बैठक में फैसला लिया गया है कि कोरोना मृतकों के परिजनों को आकस्मिकता निधि से चार लाख रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी।
है।
इसके लिए सरकार ने 106 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना की ज़बरदस्त लहर, पटना में 1015 नए केस, प्रदेश में सोलह संक्रमित मिले। जी हाँ, बिहार में कोरोना की तीसरी लहर बेकाबू होते जा रही है। बिहार में संक्रमण का बड़ा विस्फोट हुआ है। राज्य के अंदर पिछले 24 घंटे में सोलह नए मरीज़ मिले हैं, जबकि राजधानी पटना में 1015 मरीजों की पहचान हुई है, जो अब तक का सबसे बड़ा कोरोना ब्लास्ट है। एक दिन में लगभग दोगुने मरीज़ बढ़े हैं, जो बेहद ही चिंता के विषय है। बता दें कि बिहार में 24 घंटे में कोरोना के सोलह नए केस मिले हैं। सबसे ज़्यादा केस पटना में 1015 मिले हैं। एक दिन में लगभग दोगुने मरीज़ बढ़े हैं। इसके पहले पटना में पाँच सौ पैंसठ मामले सामने आए थे। वहीं बिहार में संक्रमित मरीजों की संख्या आठ सौ तिरानवे पिछले दिनों थी। कोरोना का संक्रमण यदि इसी रफ्तार से बढ़ती रही तो स्थितियाँ और भयावह हो सकती है। अगली बड़ी खबर, कोरोना की वजह से नीतीश कुमार के समाज सुधार अभियान पर ब्रेक, जनता दरबार भी नहीं होगा। जी हाँ, बिहार में कोरोना संक्रमण के केस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जिसे देखते हुए बिहार सरकार ने समाज सुधार अभियान पर ब्रेक लगा दी है, तो वहीं जनता दरबार को भी स्थगित कर दिया गया है। पिछले सोमवार को जनता दरबार में एक दर्जन से अधिक लोग कोरोना संक्रमित पाए गए थे, जिसे देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। अगली बड़ी खबर, तीन दिन तक बुखार नहीं तो सात दिन में नेगेटिव। भारत सरकार ने बदली कोरोना गाइडलाइन, बिहार सरकार ने भी लोगों को किया अलर्ट। जी हाँ, अगर आप कोरोना पॉजिटिव है, माइल्ड केस के साथ होम आइसोलेशन में है, लगातार तीन दिनों तक बुखार भी नहीं आया है तो सात दिन में खुद को कोरोना नेगेटिव मान लीजिए, क्योंकि अब भारत सरकार ने कोरोना को लेकर गाइडलाइन बदल दिया है। अब तक दस दिनों में नेगेटिव की गाइडलाइन थी और इस प्रोटोकॉल का पालन हो रहा था। केंद्र सरकार के नई गाइडलाइन को लेकर बुधवार को स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के लोगों को नए प्रोटोकॉल के बारे में बताया है।
है।
नए गाइडलाइन के अनुसार कोरोना पॉजिटिव के बाद कोई लक्षण नहीं हो तो होम आइसोलेशन में रहने को कहा गया है। होम आइसोलेशन में भी परिवार वालों से अलग कमरे में रहने को कहा गया है। संक्रमित को मास्क लगाना है और परिवार के सदस्य को भी मास्क लगाना है। सात दिन में अगर तीन दिनों तक लगातार फीवर नहीं हो तो घबराना नहीं है। सात दिन में खुद को निगेटिव मानकर आप सामान्य हो सकते हैं। सात दिन बाद कोई टेस्ट कराने की जरूरत भी नहीं होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के दोनों डिप्टी सीएम सहित कई मंत्री कोरोना पॉजिटिव, सीएम नीतीश ने टाली समाज सुधार यात्रा। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस के मामले तेजी से पांव पसार रहे हैं।
त्रा।
नीतीश कुमार सरकार ने तेजी से बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर पाबंदियां लागू की है। इसी बीच राज्य के दोनों उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी कोरोना संक्रमित मिले हैं। इसके अलावा उत्पाद मंत्री सुनील कुमार, अशोक चौधरी और विजय चौधरी भी कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। कोरोना की स्थिति को देखते हुए सीएम नीतीश कुमार ने अपनी समाज सुधार यात्रा स्थगित कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी कोरोना की चपेट में मिले थे। बड़ी खबर, आज से 21 तक बिहार में नाइट कर्फ्यू, नई गाइडलाइन जारी। Mall, cinema hall, gym, park, धार्मिक स्थल बंद रहेंगे, दुकानें 8 बजे तक खुलेगी। जी हां, बिहार में आज से नई गाइडलाइन लागू होगी।
गी।
राज्य भर में रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। एक बार फिर से सभी धार्मिक स्थल, cinema hall, shopping mall, club, swimming pool, stadium, gym, park और उद्यान को आम लोगों के लिए पूरी तरह बंद कर दिया गया है। आठवीं तक के सभी स्कूल और कोचिंग संस्थान बंद कर दिए गए हैं। सभी दुकानें रात आठ बजे तक ही खुल सकेगी। साथ ही आपको बता दें कि शादी समारोह में 50 लोगों की ही अनुमति होगी। डीजे और बारात जुलूस की इजाजत नहीं होगी। शादी की सूचना तीन दिन पहले स्थानीय थाने को देनी होगी। अंतिम संस्कार श्राद्ध कार्यक्रम में भी 50 व्यक्तियों की सीमा रहेगी। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश के पिता कविराज राम लखन के सम्मान में हर साल 17 जनवरी को होगा समारोह, कैबिनेट की मुहर। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पिता प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी स्वर्गीय कविराज राम लखन सिंह वैद्य के अलावा शहीद नाथुन प्रसाद यादव, शीलभद्र याजी, मंगल सिंह और डुमर प्रसाद सिंह के सम्मान में नगर परिषद क्षेत्र बख्तियारपुर में स्थापित प्रतिमा स्थल पर प्रत्येक वर्ष 17 जनवरी को राजकीय समारोह आयोजित होगा। कैबिनेट ने मंत्रिमंडल सचिवालय के इस प्रस्ताव पर अपनी सहमति दी है। अगली बड़ी खबर, बिहार झारखंड से गुजरने वाली सात ट्रेनें 8 जनवरी तक रद्द, राजधानी समेत 17 के मार्ग बदले।
जी
बिहार झारखंड से गुजरने वाली सात ट्रेनों को 8 तक रद्द कर दिया गया है। राजधानी समेत 17 ट्रेनों के मार्ग बदले गए हैं। सोनपुर रेल मंडल के हाजीपुर बचवारा दोहरीकरण के अंतर्गत शाहपुर पटोरी और सदई बुजुर्ग दोहरीकरण कार्य पूरा हो चुका है।
इस रेलखंड पर परिचालन बहाली से पहले signal track linking, crossing point सहित सभी तकनीकी कार्यों को अंतिम रूप देने के लिए प्री एनआई और एनआई कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। इसी को देखते हुए शाहपुर पटोरी सदई बुजुर्ग रेलखंड पर ट्रेनों के परिचालन में भारी बदलाव किया गया है। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने बुधवार को बताया कि ये कार्य 7 जनवरी तक चलेंगे। इस दौरान उक्त अवधि में इस रेलखंड से गुजरने वाले मेल और एक्सप्रेस के साथ पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों के परिचालन में भी बदलाव किया गया है। अगली बड़ी खबर, अब कोरोना किट लेकर आएगा डाकिया। कोरोना संक्रमितों के लिए बिहार सरकार की नई व्यवस्था, होम आइसोलेशन के संक्रमितों को सिर्फ मिलेगी फैसिलिटी। जी हाँ, होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमितों के लिए बिहार सरकार ने नई व्यवस्था की है। दवा डाकिया लेकर घर पहुंच जाएगा, बस अपना मोबाइल नंबर ऑन रखिएगा और डाकिया को घर का सही पता बताइएगा। स्वास्थ्य विभाग दवा की डिलीवरी से लेकर निगरानी तक के लिए मॉनिटरिंग सिस्टम तैयार कर रहा है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों का कहना है कि एक से दो दिनों में यह सिस्टम पूरी तरह से एक्टिव कर दिया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में ठंड का कहर, न्यूनतम पारा 10 से नीचे, अगले दो दिनों तक कोल्ड डे के हालात। जी हाँ, बिहार में ठंड बढ़ने लगी है, हर दिन तापमान में तेजी से गिरावट हो रही है। वहीं हिमाचल प्रदेश, कश्मीर और अन्य उत्तरी राज्यों से आ रही सर्द पछुआ हवा के आने और नमी की वजह से कुहासा के साथ साथ फिर कनकनी बढ़ गई है। आने वाले दो दिनों तक पटना सहित पूरे राज्य में कोल्ड डे की स्थिति रहेगी। अगली बड़ी खबर, देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच ओमिक्रॉन का आंकड़ा भी इक्कीस सौ के पार। जी हाँ, देश में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने अब रफ्तार पकड़ ली है। खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले में भी तेजी से बढ़ने लगे हैं, जहां देश में बीते 24 घंटों में कोरोना वायरस के अंठावन हजार संतानवे नए केस सामने आए हैं। वहीं पाँच सौ चौंतीस लोगों की मौत हो गई है। बता दें कि देश में अब तक कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के इक्कीस सौ पैंतीस मामले सामने आ चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो लाख चौदह हजार चार हो गई है और इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या बढ़कर चार लाख बिरासी हजार पाँच सौ इक्यावन हो गई है। बड़ी खबर, 15 करोड़ पहुंच गई बिहार की आबादी। निर्वाचन विभाग ने जारी किया वोटर्स की सूची, नौ लाख छियासी हजार नौ सौ बासठ वोटर की बढ़ोतरी। जी हाँ, एक तरफ जातीय जनगणना को लेकर बिहार में बवाल मचा है, इधर भारत निर्वाचन आयोग ने बिहार की आबादी की लिस्ट जारी कर दी है। बिहार की जनसंख्या चौदह करोड़ इक्यानवे लाख इकचालीस हजार तीन सौ सैंतीस हो गई है, जिनमें पुरुष सात करोड़ चौवन लाख तिरानवे हजार दो सौ इक्यावन है और महिला सात करोड़ छत्तीस लाख अड़तालीस हजार छियासी है। ये आंकड़े आए हैं भारत निर्वाचन आयोग से। 1 जनवरी 2022 के आधार पर निर्वाचकों की सूची प्रकाशित की गई है।
अगली बड़ी खबर, बाल विवाह के खिलाफ बिहार सरकार की बड़ी पहल, 14 से 19 साल की लड़कियों को मिलेगा लाभ। जी हाँ, किशोरियों को सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ जागरूक कर आत्मनिर्भर बनाने के लिए महिला विकास निगम 22 जिलों में उड़ान अभियान की शुरुआत की गई है। इसके तहत 14 से 19 साल की किशोरियों को दहेज व बाल विवाह के दुष्प्रभाव के बारे में जागरूक किया जाएगा। इसके साथ इनको कौशल विकास योजना के तहत विभिन्न कोर्सों की ट्रेनिंग देकर आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। 15 जनवरी को पटना में कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसकी तैयारियां तेज कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस कांस्टेबल पीटी के लिए एडमिट कार्ड जारी। जी हां, बिहार पुलिस कांस्टेबल पीटी परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए जिन उम्मीदवारों को शारीरिक परीक्षाओं के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, वे central selection board of constable CSBC की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। पीटी के लिए उम्मीदवार अपने रजिस्ट्रेशन नंबर की मदद से लॉगिन कर कॉल लेटर डाउनलोड कर सकेंगे। साथ ही आपको बता दें कि जो भी उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, वे बोर्ड के ऑफिस जाकर 24 से 25 जनवरी के बीच डुप्लीकेट एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। खबर, बिहार के इन ग्यारह जिलों के वाहन मालिक संभल कर चले, सख्ती से लागू होंगे ट्रैफिक नियम। जी हाँ, ट्रैफिक नियमों का राजधानी पटना के अलावा अन्य बड़े शहरों में सख्ती से पालन कराया जाएगा। इसके अलावा दुर्घटनाओं को कम करने के लिए हर जिले में ब्लैक स्पॉट चिन्हित किए जाएंगे, वहां ट्रैफिक व्यवस्था सख्त की जाएगी। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। जिन जिलों में ट्रैफिक डीएसपी तैनात है, वहां नियमों का कड़ाई से अनुपालन कराने के निर्देश दिए गए हैं। पटना के अलावा गया, भोजपुर, सारण, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर, दरभंगा और नालंदा में ट्रैफिक डीएसपी के पद है। इन जिलों में ट्रैफिक के बढ़ते दबाव को देखते हुए ट्रैफिक नियमों का सख्ती से अनुपालन कराने के निर्देश दिए गए हैं। इन जिलों में भी हेलमेट चेकिंग, फोर व्हीलर में सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके उल्लंघन पर सख्ती से जुर्माना भी लगाया जाएगा। छपरा में भी कैमरा लगी वर्दी से लैस हुई ट्रैफिक पुलिस की व्यवस्था की गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार के हर जिले में मास्क चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।